नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम जानेंगे nosocomial infection के बारे में, जिसको हम hospital acquired infection के नाम से भी जानते हैं। तो इसमें इसके रिस्क फैक्टर को जानेंगे और मोड ऑफ ट्रांसमिशन जानेंगे और एजेंट ऑफ nosocomial infection इसके बारे में जानेंगे। अगला सोर्स ऑफ nosocomial infection जानेंगे और कॉमन जो साइट है infection की उसको जानेंगे और कॉमन infection कौन कौन सा उसको जानेंगे और लास्ट में जानेंगे कि इसको किस प्रकार से हम प्रिवेंट कर सकते हैं और कंट्रोल कर सकते हैं। तो चलिए डिटेल में जानते हैं एक एक करके। सबसे पहले जानेंगे nosocomial infection का इंट्रोडक्शन या इसकी डेफिनेशन। इसको हम hospital acquired infection के नाम से भी जानते हैं। तो जब भी कोई व्यक्ति या पेशेंट है जो hospital के अंदर एडमिट होता है तो 48 आवर्स में या उसके बाद में यदि उसको कोई नया infection हो जाता है, नई डिजीज़ हो जाती है या फिर उसका जो डिस्चार्ज हो रहा है तो उसके बाद में 30 दिन के अंदर यदि कोई नया infection या डिजीज़ हो रहा है तो उसको हम कहेंगे nosocomial infection या hospital acquired infection. अब हम जानेंगे कि कौन-कौन से ऐसे फैक्टर है जिनकी वजह से जो nosocomial infection है वो बढ़ जाता है हॉस्पिटल्स के अंदर। तो ये रहेंगे क्राउडेड hospital कंडीशन, ऐसे hospital जिनके अंदर जो पब्लिक है, लोग बाग जो पेशेंट है उनकी संख्या ज़्यादा है तो वहाँ पर nosocomial infection के जो बढ़ने के जो चांस है वो बढ़ जाते हैं, क्योंकि वहाँ पर सबसे ज़्यादा लोग इकट्ठे पास-पास रहेंगे तो एक दूसरे को infection फैलने का जो चांस है वो सबसे ज़्यादा रहता है। दूसरा रहेगा न्यू माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, कोई नया माइक्रो ऑर्गेनिजम्स hospital के अंदर प्रेजेंट है तो उसकी वजह से भी nosocomial infection फैल सकता है। तीसरा फैक्टर रहेगा कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनका जो इम्यून सिस्टम है, जो बीमारी से लड़ने की जो क्षमता है वो यदि कम हो गई है वो, तो उन लोगों को जो infection होने का जो चांस है वो बढ़ जाता है। लास्ट फैक्टर रहेगा इंक्रीजिंग बैक्टीरियल रेसिस्टेंसी, जो बैक्टीरिया की रेसिस्टेंसी है वो बढ़ जाती है तो इसकी वजह से भी जो nosocomial infection है वो बढ़ जाता है। अब हम जानेंगे मोड ऑफ ट्रांसमिशन, ये फैलता किस प्रकार से है। पहला रहेगा कॉन्टैक्ट, डायरेक्ट एक पेशेंट या एक पर्सन दूसरे पर्सन से जब मिलता है तो यदि कोई बीमारी एक पर्सन से तो कांटेक्ट में आने से वो बीमारी दूसरे में फैल जाती है। दूसरा वेक्टर बॉर्न, जिसमें इंसेक्ट के माध्यम से या मॉस्किटो फ्लाइज इनके माध्यम से infection एक पर्सन से दूसरे पर्सन में फैलता है। तीसरा है एयरबोर्न, एयरबोर्न के माध्यम से infection का दूसरे व्यक्ति में ट्रांसमिट होना। और अगला है ड्रॉपलेट infection, जिसमें स्नीजिंग के माध्यम से और कपिंग के माध्यम से जो infection है उसका ट्रांसमिशन होना। और लास्ट रहेगा कॉमन व्हीकल के माध्यम से। कॉमन साइट जिसमें सबसे ज़्यादा जो nosocomial infection है वो फैलने का चांस रहता है, तो सबसे पहले ही रहती है यूरिनरी ट्रैक infection. तो जब भी हम पेशेंट को hospital में ले जाते हैं तो वहाँ पे यदि सर्जरी के दौरान या पेशेंट को हम वार्ड के अंदर कैथेटर डालते हैं तो उनके माध्यम से सबसे ज़्यादा जो nosocomial infection है उसके फैलने के चांस रहते हैं।
या हेल्थी पेशेंट है, जब hospital या टॉयलेट है उनका यूज करेगा तो उसको जो यूरिनरी ट्रैक infection है उसके फैलने के चांस रहते हैं। अगला है सर्जिकल वुंड। पेशेंट की जब सर्जरी होती है तो जहाँ सर्जिकल जो साइट होती है तो वहाँ पे सबसे ज़्यादा infection फैलने के चांस रहते हैं। तीसरा है रेस्पिरेटरी ट्रैक के माध्यम से जो सांस लेता है तो जो एयर रहती है hospital की तो उसमें सबसे ज़्यादा जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है वो प्रेजेंट रहते हैं। तो एयर के माध्यम से बॉडी के अंदर जो स्वस्थ व्यक्ति है उसकी बॉडी के अंदर जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स इंटर करके और infection कोज करते हैं, जिसमें निमोनिया हो गया, ट्यूबरक्लोसिस हो गया। अब हम जानेंगे कि जो कॉमन infection है वो कौन-कौन सा होता है। ये रहेगा हमारा यूरिनरी ट्रैक infection, दूसरा रहेगा कैथेटर एसोसिएटेड infection, तीसरा रहेगा निमोनिया और लास्ट रहेगा ब्लड स्ट्रीम infection. ये nosocomial infection की वजह से होने वाली प्रॉब्लम्स, तो ये रहेगी nosocomial सफरिंग। जो पेशेंट है जिसको nosocomial infection हुआ है तो वो उससे सफ़र करेगा और दूसरा उसको लंबे समय तक hospital में रहना पड़ेगा और तीसरा जो उसकी जो डिजीज़ है उस पर जो खर्च हो रहा था, मनी खर्च हो रही थी, जो कॉस्ट था वो बढ़ जाएगा। अब लास्ट में जानेंगे जो nosocomial infection है उसका प्रिवेंशन और कंट्रोल। प्रिवेंशन और कंट्रोल किस प्रकार से करेंगे, उसको किस प्रकार से हम रोक सकते हैं और किस प्रकार से जो nosocomial infection है उसको प्रिवेंट कर सकते हैं। सबसे पहला रहेगा आइसोलेशन। जो पेशेंट किसी कम्युनिकेबल डिजीज़ से सफ़र कर रहा है तो उसको हम आइसोलेट कर देंगे ताकि जो नॉर्मल पेशेंट है या फिर जो हेल्थी पर्सन है उसको infection ना हो। दूसरा रहेगा स्टरलाइजेशन। hospital में जितने भी रीयूजेबल इक्विपमेंट है जैसे कि वेंटिलेटर, ह्यूमिडिफायर और दूसरी डिवाइस जो कि डायरेक्टली कांटेक्ट में रहती है रेस्पिरेटरी ट्रैक सिस्टम के, तो उनको हम स्टरलाइज करके जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है उनको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, जिससे कि जो infection है उसके जो फैलने के जो चांस है वो कम हो जाएंगे। और तीसरा रहेगा हैंड वाश करके। सबसे ज़्यादा जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है वो हमारे हाथों से फैलता है, तो यदि हम उचित प्रकार से हैंड वाश करेंगे तो जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है उसको फैलने से रोक सकते हैं। चौथा रहेगा ग्लव्स पहन के हम माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को फैलने से रोक सकते हैं। पांचवा रहेगा हम एप्रन पहन के। लास्ट रहेगा लोगों को हम इसके प्रति एजुकेट करके।